Hello everyone, welcome to ixamBee. Student, बहुत स्वागत है आप सभी का ixamBee के इस प्लेटफॉर्म में to make your preparation 50% faster. So दोस्तों, NABARD Grade A का एग्जामिनेशन जिसका इंतजार बेसब्री से था, इतनी जल्दी वो एग्जामिनेशन निकल गया, आपने भी महसूस किया होगा। और साथ ही साथ प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन हो चुका है और उस होने के बाद हमेशा की तरह वो फीलिंग है यार ये हुआ कैसा है। यहाँ पे इस कंडीशन में मैं आपको एक सही बात बताऊं, कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जो ये कह सके कि सर मैं तो बहुत कॉन्फिडेंट हूं, मैं Phase 2 के लिए कॉन्फिडेंटली प्रिपेयर करूंगा। डेफिनेटली बहुत सारे स्टूडेंट्स करेंगे, बट वो मन में कहीं ना कहीं डाउट है यार, क्योंकि जीए डिफिकल्ट था, ईएसआई डिफिकल्ट था, पता नहीं कट ऑफ कितनी जाएगी। और मैंने हमेशा आपको कहा है सो दोस्तों, जब भी पेपर डिफिकल्ट होता है ना, वो सही वैल्यूएशन होता है। पेपर बहुत ईजी हो जाता है तो भी बहुत गड़बड़ होती है, वो भी कई बार सही वैल्यूएशन नहीं होता है। सो उसके लिए आपको चिंता नहीं करनी है। सो अपनी आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है, एग्जामिनेशन डेट्स और रिजल्ट की डेट, ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैं बार-बार कुछ कोट्स को रिपीट करता हूं और कुछ ही कोट्स इंपॉर्टेंट होते हैं। देखो जैसे कि बिलीव यू कैन, देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, बिलीव। हम कहते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन वर्क करता है, सारी सब, चाहे हमारे वेद हैं चाहे कोई भी फिलोसफी हो, हर कोई ये कहती है कि आप जैसा सोचेंगे वैसा होगा। सो, हम कहते हैं ना कि मूवी के डायलॉग हमें याद रहते हैं कि जिस चीज को पूरी, अ, शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात जुट जाती है उसको आपसे मिलाने के लिए। बस वही चीज आपको ध्यान रखना है। सो, दोस्तों एग्जामिनेशन हो चुका है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होने वाली है, फेज 1 का रिजल्ट कब आएगा, Phase 2 की एग्जामिनेशन डेट क्या होगी, ये तीनों ही चीजें इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो आपने सपना देखा है वो NABARD Grade A ऑफिसर बनने का देखा है, है ना। नाबार्ड का ग्रेड ए ऑफिसर आपको बनना है, ये सपना थोड़ी था कि केवल फेज 1 क्लियर करना है। फेज 1 के बाद तो असली लड़ाई शुरू होती है, Phase 2 है, फिर उसके बाद इंटरव्यू है, और इन दोनों के मार्क्स के बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन होगा, तो वो मेन है। तो इसलिए दोस्तों ये ध्यान रखना है कि अभी तो ये केवल स्टेडियम में एंट्री का दरवाजा है, टिकट मिला कि नहीं मिला, अब उसके अंदर जाके गेम तभी होगा जब आप प्रीलिम्स क्लियर कर पाएंगे, और गेम अच्छा तब खेल पाएंगे जब आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी होगी। ओके, सो ये इसलिए आपको Phase 2 बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है और इंटरव्यू के लिए भी डेफिनेटली। अब हमारी सुई अटकती कट ऑफ पे, तो मैंने जैसे एग्जामिनेशन से पहले ही बोला था, वही मैं आज मैं अभी भी रिपीट करता हूं कि देखो कट ऑफ ना, उस पर बहुत ज्यादा सोचने का कोई बेनिफिट नहीं होता है। अभी क्या होता है, मान लीजिए आपने कैलकुलेट किया है यार मेरे ना 45 मार्क्स होंगे, आपने मान लीजिए ये कर लिया। अभी किसी ने वीडियो बना दिया, उसने कहा कि 46 प्लस माइनस 3-4 मार्क्स होंगे। अब आपको लगेगा यार ये 46 प्लस हो गया तो फिर क्या होगा, तो ऐसे में ना तो आप प्रिपेयर कर पाएंगे और होना जो है वो होके रहेगा, उसमें आप परेशान होके बीच में क्या कर लेंगे, है ना। तो इसलिए बीच में परेशान आपको नहीं होना है। हमेशा मैं आपको एक चीज बता दूं, आप प्रीवियस ईयर की कट ऑफ देखिए, प्रीवियस ईयर के एग्जाम एनालिसिस देखिए, फिर आप देखिए, उससे कोई बहुत बड़ा रिलेशन नहीं होता। आप हर साल देखिए पेपर डिफिकल्ट होता है। क्वांट्स लास्ट टाइम भी हमें ईजी लगा था, कट ऑफ कितनी गई, थ्री थ्री, इस बार भी कट क्वांट्स इजी था। अब इजी होने का मतलब थोड़ी है कि सभी के मार्क्स उतने आ जाएंगे, और अल्टीमेटली आपको ये भी ध्यान रखना है ये सारे सब्जेक्ट्स के लिए होती है। आईटी, फाइनेंस, राजभाषा, agriculture, environment science, food processing, food engineering, सारी चीजों की कट ऑफ ही रहती है, इसलिए कम जाती है, इसलिए टेंशन नहीं लेनी है। इंपॉर्टेंट क्या है, जनरल अवेयरनेस। आप देखिए लास्ट ईयर कट ऑफ कितनी थी, 2.71, फाइव। मैं ये कह सकता हूं कि इस बार का पेपर लास्ट ईयर से भी ज़्यादा डिफिकल्ट था, बट एक चीज़ मैं आपको बताऊं, हर साल 2017-18 से आप देखिए जीए का पेपर ऐसा ही आता है। इस बार कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट इसलिए था क्योंकि इस बार स्पोर्ट्स से क्वेश्चन नहीं थे, बुक्स के क्वेश्चन नहीं थे, ऑबिचुरीज टाइप के क्वेश्चन नहीं थे, इसलिए ये कुछ ज़्यादा ही डिफिकल्ट हो गया था। अदरवाइज एक दो क्वेश्चन ईजिली हो जाते थे। हर बार क्वेश्चन पेपर जीए का ऐसा ही होता है कि यार हमने पढ़ा क्या था, ये आया क्या, है ना। तो ये हर बार की कंडीशन होती है, तो इसलिए आपको इसमें टेंशन नहीं लेनी है, कट ऑफ कम जाती है। ईएसआई भी आप देखेंगे ऐसी स्कीम्स वो पूछते हैं, ऐसा लगता है ये पूछी कहाँ से है। 3.5 marks last time cut off गई थी, उससे पहले भी आप देखिए कट ऑफ कम गई थी, कट ऑफ कम ही जाती है, कोई बहुत ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाती है, इसलिए ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ओके, सो कहने का मतलब क्या है, कट ऑफ कहीं ना कहीं जो लास्ट ईयर थी उससे कम या उसके इक्विवेलेंट ही जाएगी। इक्विवेलेंट तो नहीं हो सकती, इक्विवेलेंट इसलिए हो सकती है और कम इसलिए हो सकती है, दोनों का रीजन है। कम इसलिए हो सकती है क्योंकि पेपर डिफिकल्ट था, बट इक्विवेलेंट भी इसलिए हो सकती है क्योंकि इस बार वैकेंसीज कम है तो कंपटीशन ज्यादा हो जाता है, है ना। तो ये यहाँ पे डिफरेंस है वैकेंसीज कम होने का। सो अगर आप देखेंगे लास्ट टाइम ये 46 थी, तो इस बार लगता है कहीं ना कहीं कट ऑफ 42 से लेके 45 के बीच में हो सकती है, इससे कम ही हो सकती है। ज्यादा होना थोड़ा सा अगेन डिफिकल्ट है क्योंकि इस बार जो वैकेंसीज है वो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम में है। सो दोस्तों इसलिए ये जो जादुई नंबर है इनके बारे में मत सोचिए, क्योंकि ये जादुई नंबर आपको टेंशन भी दे सकते हैं। और अगर आपके मान लीजिए आपके 48 नंबर भी है ना, और अगर आपको मैंने बोल दिया कि चलो इससे कम ही कट ऑफ जाएगी, तब भी आपको विश्वास थोड़ी होना, आप चार जगह और देखेंगे, वहां पे जाके अटकेंगे जहां पे टेंशन होगी। तो ये तो हमेशा होता है कि क्वेश्चन पेपर में जितने क्वेश्चन सही होंगे उसकी उतनी खुशी नहीं होती जितना एक क्वेश्चन गलत होने का दुख होता है। तो इसलिए ये थोड़ा सा सोचिए, नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी है, आपको उससे आगे बढ़ना है ताकि आप अच्छे से प्रिपेयर कर लें। देखिए 46 मार्क्स लास्ट ईयर जनरल की कट ऑफ थी, बाकी की कट ऑफ आप देखिए कितनी कम थी। तो इसलिए सब एक जैसे मत देखिए, क्योंकि इस वीडियो को IT student भी देखेंगे, एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स भी देखेंगे, आप ये देखिए कि सबकी कट ऑफ अलग अलग जाती है, तो इसलिए सबको टेंशन डिफरेंट लेवल पे लेनी चाहिए। अभी क्या होता है, कमेंट में मान लीजिए किसी एक ने लिख दिया कि मेरे तो जीए में सेवन सही थे, अब आप खाली टेंशन लेने लग जाएंगे, पता नहीं वो सही भी लिखा कि झूठ लिखा, क्योंकि आजकल तो कमेंट बॉक्स में कितना भरोसा होता है, पोल का कितना भरोसा होता है, इसलिए आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। सो कट ऑफ का कोई बहुत रेलेवेंस नहीं होता है, नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स पे डिपेंड करता है और एग्जाम के लेवल पे। ओके, सो अब जो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए है वो है Phase 2 की प्रिपरेशन। दोस्तों मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि देखो, हम तब भी एग्जामिनेशन प्रिपेयर करते जब नोटिफिकेशन नहीं आया था। तो यहाँ पे ये कहना कि सर मैं तो प्रिपेयर तब करूंगा जब रिजल्ट आएगा क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस ही नहीं है, तो ये कोई मतलब नहीं होता है। और आ, मतलब जो सीरियस स्टूडेंट होते हैं ना, वो क्योंकि एग्जाम से पहले ही प्रिपेयर कर रहे थे, नोटिफिकेशन से पहले भी, तो वो डेफिनेटली अभी भी प्रिपेयर करेंगे। इसलिए ये ध्यान रखिए, कई बार अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर हुआ, आपने बहुत पहले से प्रिपरेशन नहीं की है, बट आपने मेंस की अभी अच्छे से तैयारी कर ली ना, तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब ऐसा कोई जरूरी नहीं कि पिछले एक दो साल से प्रिपरेशन की है तभी सिलेक्शन होगा। लास्ट टाइम, क्योंकि अभी आपके पास बहुत टाइम है। अगर रिजल्ट की अगर हम बात करें तो जनरली आप देखेंगे नाबार्ड हर बार सरप्राइज देता है, इस बार भी दे सकता है। नाबार्ड का रिजल्ट जो है वो टेंटेटिवली सितंबर एंड या फिर अक्टूबर बिगिनिंग में आएगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को एग्जामिनेशन हुआ था प्रीलिम्स का, फिफ्थ ऑफ नवंबर को रिजल्ट डिक्लेयर हुआ और जो फाइनल एग्जाम Phase 2 का एग्जामिनेशन था वो था नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को। सो आप देखिए लगभग उन्होंने 14 डेज दिए थे पिछले बार एग्जाम से पहले, और सिमिलरली उससे पहले बार भी यही लगभग कंडीशन थी। सो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखनी है कि ये टाइम कम देते हैं। हो सकता है इस बार वो सरप्राइज दे और ज़्यादा टाइम दे दे, बट इस बार तो उन्होंने प्रीलिम्स में ही एक महीना दिया जो 45 डेज प्लस देते थे, इस बार वो प्रीलिम्स में ही कम दिया तो यहाँ कैसे ज़्यादा देंगे। सो ये टेंटेटिवली टाइम हो सकता है क्योंकि एग्जामिनेशन डेट ट्वेंटी अक्टूबर है। सो दोस्तों इस बार ट्वेंटी अक्टूबर एग्जामिनेशन डेट है। अगर आप आज से देखेंगे सेकेंड ऑफ सितंबर से आपके पास लगभग लगभग 50 डेज हैं। 50 डेज तो है, बट 50 डेज क्या बिना टेंशन के आप प्रिपेयर कर पाएंगे ये आपको सोचना है, क्योंकि इसमें आप देखिए आज सेकेंड ऑफ अक्टूबर है, ये होते होते सितंबर का एंड हो जाएगा और उसके बाद अगर कहीं रिजल्ट आता तो फिर ब-, दिन बचते हैं कम, है ना। तो इसलिए आपको ये टाइम को, अ, जुडिशियसली यूज करना है। ये डेट हम आपको बता रहे हैं, कुछ दिनों में ये अनाउंस भी हो जाएगी। और लास्ट टाइम भी जो डेट अनाउंस हुई थी ना वो रिजल्ट के पहले इन्होंने अनाउंस कर दी थी। तो रिजल्ट से पहले Phase 2 की डेट अनाउंस करते हैं, फिर उसके बाद रिजल्ट अनाउंस होता है। तो ये चीज़ समझ लीजिए, ये नाबार्ड का ट्रेंड है, सरप्राइजिंग चीज़ें रहती हैं, कुछ भी सरप्राइज आपको मिल सकता है, बट ये ध्यान रख के प्रिपेयर कीजिए। अगर आपने दिल में कहीं वो तमन्ना लेके प्रिपेयर किया है नाबार्ड का एग्जामिनेशन तो बस करो, फिर टेंशन किस बात की है। Okay, so this is all for today. और, अ, नाबार्ड के लिए Phase 2 के लिए ixamBee डेली टारगेट हम डिस्क्रिप्टिव का रखते हैं, एआरडी में भी, ईएसआई में भी, और उसके साथ साथ डेली डिस्क्रिप्टिव, अ, जो चेकिंग, अ, होती है, डेली डिस्क्रिप्टिव की तो चेकिंग नहीं होती, वो तो सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है। जो हमारे मॉक टेस्ट है उनकी हम आपको जो फीडबैक है वो प्रोवाइड करते हैं एआरडी ईएसआई में, कितने चेक हम करेंगे वो हम आपको बताएंगे बाद में, पर तब तक आप कोर्स हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, आप उसका डेमो देख सकते हैं, उसके बाद डिसाइड कीजिए, उसके बाद ज्वाइन कीजिए। डेफिनेटली बहुत बच्चे ज्वाइन करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि हमें गाइडेंस चाहिए होती है, और गाइडेंस की क्या रिक्वायरमेंट है, क्योंकि ये डिस्क्रिप्टिव है, ऑब्जेक्टिव से ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव हमारे लिए तकलीफ देह होता है। उसमें क्या-क्या सारी चीज़ें, उसकी निटिग्रिटीज़ क्या है, ये सब डिस्कस करेंगे डिटेल में कोर्स में। So this is all for today. Thank you everyone for watching this video. आपका दिन शुभ हो, बहुत ज़्यादा ना सोचे, लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में सोचे, जैसा सोचेंगे वैसा होगा, तो इसलिए अच्छा सोचे और अच्छा करें। Thank you everyone.